आदरणीय ममता दास जी से निवेदन करता हूँ कि वो अपना अध्यक्षीय स्थान ग्रहण करें और इनके साथ में हमारे विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर विपुल भाई शर्मा, सॉरी, श्रीमाली जी रहेंगे। इस पाँच शोध पत्र इस सेशन में प्रस्तुत होंगे, जिनके शोध पत्र प्रस्तुत होने वाले हैं Vaishali J Rajkot, S V Rathod, Mahila Pintadiya, Ramesh Chandra Gupta, Arun Singh. ये पाँच शोध पत्र इस सत्र में प्रस्तुत होंगे। मैं विभाग की अध्यापिका सपना पटेल से निवेदन करता हूँ कि वो आज के अध्यक्ष ममता दास जी का पुष्पगुच्छ से सम्मान करें। हम भली भांति जानते हैं कि डॉक्टर सिनिरुद्ध दास और डॉक्टर ममता दास पहले भी हमारे हेमचंद्राचार्य समारोह की शोभा में अभिवृद्धि कर चुके हैं, हमें गौरवान्वित कर चुके हैं। हम भली भांति जानते हैं कि हस्तप्रत विद्या में आज भारतवर्ष में उनके समान काम करने वाले बहुत कम लोग हैं। इतना गहन अध्ययन शोध इन्होंने हस्तप्रत विद्या में किया है, इनसे हम लाभान्वित भी हुए हैं। आज हमारा बड़ा सौभाग्य है कि ये मंच पर ये दूसरी बार है और हम इनका दोनों का विशेष रूप से स्वागत करते हैं। अपनी व्यस्त समय में इन्होंने हमारे लिए समय निकाला है। जो नए बच्चे हैं इनसे मेरी विनम्रतापूर्वक निवेदन है कि ऐसे लंबे अनुभव वाले और जिनका पूरा जीवन शोध शोध में समर्पित हो, ऐसे सारस्वतों का व्याख्यान सुनना ये बड़ा ही सौभाग्य होता है। तुम्हें यह सौभाग्य मिला है, आप इस सौभाग्य को गौरवान्वित करेंगे और पूरा समय ध्यान से इस व्याख्यानों को सुनेंगे, ऐसी भी आपको प्रार्थना है। मैं आगे का संचालन के लिए विपुल भाई श्रीमाली को ये मंच सौंपता हूँ।
એક કોઈકનો ફોન છે કોઈક આવે છે. इस सत्र के प्रथम शोध पत्र के लिए मैं वैशाली बहन जी राजकोट वाले उनको आमंत्रित करता हूँ।
मेहमान श्री ममता दास प्रणाम करती हूँ और सभी छात्रगण एवं अध्यक्ष श्री को मेरा प्रणाम करती हूँ। वागर्थाविव संपृक्तो वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरो वंदे पार्वती परमेश्वरो। यह हेमचंद्राचार्य समारोह में आज का मेरा शोध पत्र है। हेमचंद्राचार्य रचित योग शास्त्र में वर्णित धर्म अधिकारी के 35 गुणों का विवेचन। हम सभी जानते हैं कि साहित्य और साधना के क्षेत्र में आचार्य हेमचंद्र का नाम अत्यंत महत्वपूर्ण है। वह न केवल महान गुरु, बल्कि समाज सुधारक एवं धर्म आचार्य मनीषी भी थे। जहाँ एक और उन्होंने गुजरात के इतिहास को प्रभावित किया, जैन धर्म को नया मोड़ दिया एवं राज्य को प्रेरित कर समस्त गुर्जर भूमि को अहिंसामय बना दिया। उन्होंने साहित्य, दर्शन, योग, व्याकरण, छंदशास्त्र, काव्यशास्त्र आदि वांग्मय के सभी महत्वपूर्ण अंगों पर नवीन साहित्य की रचना करके एक नए पथ का निर्माण किया है। योग शास्त्र हेमचंद्राचार्य द्वारा रचित एक योग ग्रंथ है। इसकी शैली पतंजलि के योग सूत्र के अनुसार ही है, किंतु विषय और वर्णन क्रम में मौलिकता एवं भिन्नता है। यह योग शास्त्र में कुल बारह प्रकाश है और श्लोक संख्या एक हजार बारह है और उन उन पर ही हेमचंद्राचार्य की बारह हजार सात सौ पचास श्लोक परिमित एवं स्वरचित व्याख्या है। योग शास्त्र एक जैन संप्रदाय का धार्मिक एवं दार्शनिक ग्रंथ है। हम सभी जानते हैं कि संसार के सभी वाद, संप्रदाय, मत यह दृष्टि राग के परिणाम है। दृष्टि राग के कारण अशांति और दुख है। अतः विश्व शांति के लिए दृष्टि राग के उच्छेदन के लिए हेमचंद्र का यह योग शास्त्र आज भी अत्यंत उपादेय ग्रंथ है। पतंजलि आदि योगाचार्य द्वारा रचित योग दर्शन आदि ग्रंथों की अपेक्षा इस योग शास्त्र में यही विशेषता है कि पतंजलि आदि ने योग को चित्त वृत्ति निरोध के लेकर सर्वभूमि भूमिकाओं के लिए समान रूप से यम नियम आदि आठ अंग बताकर उन्हीं में परिसीमित कर दिया है, जबकि कलिकाल सर्वज्ञ श्री हेमचंद्राचार्य जी ने धर्म अनुसारी से लेकर गृहस्थ श्रावक धर्म, साधु धर्म आदि उच्च आध्यात्मिक भूमिका तक पहुँचने के लिए ज्ञान, योग साधन का सुंदर क्रम बताकर आत्मा को परमात्मा रूप बनने के लिए धर्म शुक्ल ध्यान, इंद्रिय कषाय, मनोविजय, समता, चार भावना आदि का विशेष विवेचन किया है। अब योग शास्त्र में प्रथम प्रकाश में चारित्र की व्याख्या करके उनके दो भेद बताए हैं, सर्वविरति और देश विरति। यह सर्वविरति सावध पापकारी विषयों का सर्वथा त्याग करना सर्वविरति चारित्र कहा है। लेकिन जो देश विरति है वह गृहस्थाश्रम में रहने से परिवार के पालन पोषण, आजीविका आदि प्रपंचों में ग्रस्त होने के कारण वह सर्वविरति आराधना नहीं कर सकता। इसके लिए हेमचंद्राचार्य जी ने धर्माधिकारी के 35 गुणों का उल्लेख किया है, जिसका मैं विस्तृत वर्णन यहाँ करूँगी। 35 गुणों को समय के अभाव के कारण वर्णन नहीं कर सकती, इसीलिए पांच गुणों का यहाँ मैं विवरण करूँगी। हेमचंद्राचार्य कृत योग शास्त्र में देश विरति चारित्र में रहने वाला गृहस्थ धर्माधिकारी कैसे बन सकता है, यह बताने के लिए उन्होंने 35 गुणों का वर्णन मिलता है। न्याय संपन्न विभव शिष्टाचार प्रशंसकः कुलशील समे सार्धं कृतोद्वाहोन्य गोत्रजे पापभीरु प्रसिद्धं च देशाचारं समाचरन् अवर्णवादी न क्वापि राजदिषु विशेषतः। उसमें से पहला गुण है न्याय संपन्न विभव, जो कि नीतिमान गृहस्थ को सर्वप्रथम स्वामी द्रोह, मित्रद्रोह, विश्वासघात तथा चोरी आदि निंदनीय उपायों का त्याग करके अपने अपने वर्ण के अनुसार सदाचार और न्याय नीति से ही उपार्जित धन वैभव से संपन्न होना चाहिए। दूसरा गुण है शिष्टाचार प्रशंसक। शिष्ट पुरुष वह कहलाता है जो व्रत, तप आदि करता हो, ज्ञान वृद्धों की सेवा से जिसे विशुद्ध शिक्षा मिली हो, विशेषतः जिन जिसका सुंदर आचरण हो। उदाहरण के तौर पर वह लोकापवाद से डरता हो, दीन दुखियों का उद्धार करने वाला हो, प्रत्येक मनुष्य का आदर करता हो, कृतज्ञ हो और दाक्षिण्य गुणों से युक्त हो। तीसरा गुण है अभी मैं पैंतीस गुणों का मात्र नामोल्लेख करूंगी। समान कुलशील वाले अन्य गोत्र के साथ विवाह करने वाला, पाप भीरु, प्रसिद्ध देशाचार का पालक, किसी का भी अवर्णवादी नहीं, विशेषकर राजादि के अवर्णवादी का त्यागी। सातवां है उसका घर अति गुप्त और अति प्रकट न, उसका पड़ोस अच्छा हो। आठवां, सदाचारी का सत्संग करने वाला हो, माता पिता का पूजक, उपद्रव वाले स्थान को छोड़कर छोड़ देने वाला, निंदनीय कार्य में प्रवृत्त करने वाला, आय के अनुसार व्यय करने वाला, वैभव के अनुसार अपना पोशाक धारण करने वाला, बुद्धि के आठ गुणों से युक्त, हमेशा धर्म श्रवण करता, अजीर्ण के समय भोजन का भोजन का त्यागी, भोजन काल में स्वस्थ रूप से पथ्ययुक्त भोजन करने वाला, धर्म, अर्थ और काम इन तीन वर्गों का परस्पर अबाधक रूप से साधक, अपनी शक्ति के अनुसार अतिथि, साधु एवं दीन दुखियों की सेवा करने वाला, मिथ्या आग्रह से सदा दूर रहने वाला, गुणों का पक्षपाती एवं निषिद्ध देशाचार एवं निषिद्ध कालाचार का त्यागी, बल अबल का सम्यक विशेषज्ञ, कृतज्ञ, लोकप्रिय, लज्जावान, दयालु, शांत स्वभावी, परोपकार करने में कर्मठ, काम क्रोध आदि अंतरंग छह शत्रुओं को दूर करने में तत्पर, इंद्रिय समूह को वश करने वाला। यह पैंतीस गुणों से युक्त व्यक्ति गृहस्थ पालन करने के योग्य बन सकता है। हम सभी जानते हैं कि यह पैंतीस गुणों वाला धर्म अधिकारी इस तरह से बनता है। हेमचंद्राचार्य जी ने यह योग शास्त्र में कहा है कि ये इंद्रिया जीवन सर्वस्व है, यही स्वर्ग और यही नरक है, दोनों ही यही है। जो इनमें वश में कर लेता है उसे स्वर्ग मिलता है और स्वच्छंदता पूर्वक इनको विपरीत मार्ग पर जाने देता है उसे नरक मिलता है। सर्वथा इंद्रिय निरोध धर्म तो साधुओं के लिए संभव ही है। यहाँ तो श्रावक धर्म की भूमिका प्राप्त करने पहले धर्म मार्ग अनुसारी सदगृहस्थ का प्रसंग है। इसीलिए यथोचित मात्रा में इंद्रिय संयम करना आवश्यक है। अस्तु।